अरे तु मस्टर नहीं है अरे चलो आई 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 मस्टर नहीं आई ये लो आदे फिर पढ़ाने ए चल तु जा अंदर कहीं इसकी मनुष चाया कासर तुझ पढ़ना पड़े पड़ लिकर क्या करेगी वैसे विचूला ही तो समालना है बचे ही तो समालने कपड़े ही तो धोने बड़ी आई इस्टियों को शिक्षिक करने वाली राम राम मस्टर निवाई रासु बाई राम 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 अरे क्यों बहिका रही हो हमारे बाल बच्चों को उस फूले ने तो तुझे छोड़ दिया पड़ा लिखा कर ज्यान बैठने को और तू मुई मुठा कर चली आई बेशरम कही कि अवराज़ात पर कलंख हो कलंख तेरी तो अकल पर ही गोबर परा है अईकर बेक्षक कर दो मुटे गोबर आई सबस्टेगे रखाँ आगाँ तावबत री सावित्री जानता हूं मैं तुम्हारे साथ आज जो भी हुआ सब कुछ जानता हूं मैं सावित्री एको सावित्री ये समाज जगड़ा हुआ है अपने ही बंदनों में अपने अग्यान में ही आनन्दित रहते हैं लोग रामण पाफपुन्य की भाषा करते हैं लेकिन उन्हें ये नहीं पता कि नारी को अग्यान में रखकर कितना बड़ा पाप किये हैं उन्होंने मनु ने कहा था नहीं लिखा था कि नारी को शिक्षा गरहन करना पाप है सावित्री हम नारी को शिक्षित करके मनु के इस इदा से मुक्त करेंगे नारी अग्यान से मुक्त हुई तो सारा समाज मुक्त हो जाएगा ये समाज पर अंपरा को तोड़ना नहीं चाहता अगर कोई उने शिक्षित करने का प्रैतनी भी करे तो उसे अपमानित किया जाता है रामणवात का हैंकार उस पर कोबर फेगता है इसी निराश नहीं होना चाहिए सावित्री बिल्कुल नहीं हमें कई बार अपमानित हो ना होगा आपने मुझे पढ़ाया लिखाया अब तो मैं भी इतना जान चुकी हूँ कि इन लोगों से अच्छे विवार की अपिछा नहीं की जा सकती ये तो अपमानित करेंगे मैं विचलित नहीं हूँ जरा भी नहीं मैं तो यह सोच रहती कब तक इन लोगों को शिक्षा का मैतर समझ में नहीं आएगा कब तक ये लोग अग्यां के अंदेरे में रहेंगे हमें इन्हें शिक्षित करना ही होगा जब तक महिलाय और समाज के निचले तपके के लोग शिक्षित नहीं होते मैं शिक्षा का प्रसार करती रहूंगी ये मेरा द्रिड संकल्प है